नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका हमारे चैनल में दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी को जरूर दबाईए दोस्तों पुरानिक सास्त्रों में काल गया है कि जिस घर में ज़ाडू का अपमान होता है उस घर में धन की हानी होती है क्योंकि ज़ाडू में धन की देवी मा लक्षमी का वास माना गया है दोस्तों आज हम ज़ाडू के बारे में कुछ महत्वपोन बाते हैं आप से सेर करना चाते हैं दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखिएगा जिससे आपके घर पर धन की हानी ना हो दोस्तों विद्वानों के अनुसार ज़ाडू पर पैर लगने से मा लक्षमी का अनादर होता है ज़ाडू घर का कच्रा बाहर करती है और कच्रे को दरिद्रता का परतिक माना जाता है जिस घर में पूरी शाफ शपाई रहती है वहाँ पर धन, शंपती, शुक, शान्ती र दरिद्रता का वास होता है ऐसे घरों में रहने वाले सभी सदिश्यों को कई परकार की आर्तिक समस्याओं का सामना करना पड़ता है इसी कारण घर को पुईत्र साफ रखने पर जोर दिया जाता है ताकि घर की दरिद्रता दूर हो शके और मा लक्षमी की कृपा प्राप्त हो शके दोस्तों घर से दरिद्रता रूपी कच्रे को दूर करने के ये जाडू यानि मा लक्षमी हमें धन्न धान्य शुक्षंपती प्रदान करती है दोस्तों वास्तु विज्ञान के अनुशार जाडू सिर्फ घर की गंदगी को दूर नहीं करता है बलकि दरिद्रता को भी घर से बाहर निकालकर घर में शुक्षमर्दी लाता है जाडू का मैंतो इससे भी समझा जा सकता है कि रोगों को दूर करने वाली सीतला माता अपने एक हाथ में जाडू धारन किये हुए हैं दोस्तों यदि भूलवस जाडू को पैर लग जाए तो मा लक्समी से समा की प्रातना कर लगनी चाहिए जब घर में जाडू का इस्तेमाल न हो तो दोस्तों तब उसे नजरों के सामने से हटा कर रखना चाहिए दोस्तों जाडू के कुछ खास चीजें जो हैं जाडू के बारे में उसे आज हम इस वीडियो में जानेंगे दोस्तों साम के समय सूर्यास्त के बाद कभी भी जाडू नहीं लगाना चाहिए इससे आर्थिक प्रेसानियों का सामना करना पड़ता है दोस्तों जाडू को कभी भी खड़ा नहीं रखना चाहिए क्योंकि खड़ा जाडू घर में कलेस और कला का कारण होता है दोस्तों आपके अच्छे दिन कभी भी खतम नहीं हो इसके लिए हमें चाहिए कि हम गलती से भी कभी जाडू को पैर नहीं लगाएं अगर पैर लगाते हैं तो मा लक्षमी रूट कर हमारे घर से चली जाती है दोस्तों जाडू को कभी घर के बार विक्रा कर ना फैकें इसको जलाना भी नहीं चाहिए दोस्तों इसे हमेशा अकेल एकांत जगा में रखना चाहिए दोस्तों जाडू को कभी भी घर के बाहर अत्वा छत पर भूल कर भी नहीं रखना चाहिए क्योंकि ऐसा करना असुब माना जाता है कहा जाता है कि ऐसा करने से घर में चोरी की वारदात होने का भय उतुपन रहता है जाडू को हमेशा छिपा कर रखना चाहिए ऐसी जगर पर रखना चाहिए जहां से ज़ाडू हमें घर या बार के किसी भी सदस्य को दिखाई नहीं दे। दोस्तों, गो मता या किसी भी जानवर को कभी भी ज़ाडू से नहीं मारना चाहिए या उनको मार कर भगाना कभी नहीं चाहिए। दोस्तों अगर घर परिवार के सदस्य किसी खास कार्य से घर से बाहर निकले हो तो उनके जाने के बाद तुरंत ज़डू कभी भी नहीं लगाना चाहिए ये बहुत बड़ा अपसकुन माना जाता है ऐसा करने से बाहर गए वक्ति को अपने कार्य में शफलता नहीं मिलती है और सफलता का मुँ देखना पड़ता है दोस्तों अगर आप नहीं ज़डू लाएं तो सनिवार के दिन पुरानी ज़डू को बदल देना चाहिए और जो पुरानी ज़डू है उसको कहीं एकांत जगा में रख दें घर के मुख्ये दर्वाजे के पिछे एक छोटी सी ज़ ज़डू टांग कर रखना चाहिए जिससे घर में लक्षमी की करपा बनी रहती है दोस्तों जो लोग किराये पर रहते हैं वह नया घर किराये पर लेते हैं अत्वा अपना घर बनवा कर उसमें गरव परविश करते हैं तब इस बात का ध्यान रखें कि आपका ज़डू करते हैं और नए गर में सुक्र शमर्दी का विकास रुक जाता है तो आसा करता हूं दोस्तों कि हमारे द्यारा दी गई जानकरी आप लोगों के लिए लावदाएक सिद्ध होगी और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद